और बड़ी खबर मधुबनी से सामने आ रही है, जहां BJP विधायक अरुण शंकर प्रसाद को अपराधियों ने जान से मारने की धमकी दी है। BJP विधायक ने थाने में लिखित शिकायत की है। बताया जा रहा है कि उनके घर में घुसकर कुछ अपराधियों ने रंगदारी की मांग की, नहीं देने पर उन्हें जान से मारने की धमकी देते हुए चलते बने। वहीं शिकायत के बाद पुलिस मामले की छानबीन में जुट गई है। इस मामले की जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे संवाददाता नवीन जुड़ गए हैं। नवीन, जो लोग रंगदारी के लिए विधायक के घर पर आए थे, क्या उनकी गिरफ्तारी हो पाई है या पता चल पाया है वो लोग कौन थे?
हाँ देखिए, जैसा कि बासोपट्टी का ही कोई बता रहा है जिस तरह से नाम, उसके खिलाफ बासोपट्टी थाना में विधायक साहब प्राथमिकी दर्ज करवा चुकी है। इसके लिए पुलिस छानबीन कर रही है, जगह जगह पूछताछ कर रही है।
तो मतलब अब तक इसमें अभी तक गिरफ्तारी नहीं हो पाई है?
नहीं नहीं, अभी गिरफ्तारी नहीं हुई है। इस मामले में कुछ भी कहना जल्दबाजी होगी।
जी, तमाम जानकारियों के लिए शुक्रिया। तो जैसा कि हमारे संवाददाता ने बताया, इस मामले में अब तक किसी की भी गिरफ्तारी नहीं हो पाई है। हालांकि पुलिस आगे की छानबीन में जुटी हुई है।